अग्या टॉट कि अग्या टॉट कि एलो स्ट्रेंट्स कैसे हैं आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे क्लास्रूम में आप सब का स्वागत है मैं विकास क्लास 11 का मैट कर रहे हैं चैप्टर आपका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन इस चैप्टर को कंटीनु करना है बचो यहां पर कुछ आइडेंटिटीज हैं जो हमने समझी है और जिनके आधार पर क्वेश्चन कर रहे हैं उन आइडेंटिटीज में से कुछ आपके सामने हैं इनका यूज हो सकता है आपके क्वेश्चन में तो हमने काफी क्वेश्चन में यूज किया भी है एक बार रिवाइज की इसटिए फिर हम क्वेश्चन करें अब आप नोट डाउन करेंगे वाश्चन लिखे सबसे पहले करेंगे एक बार रिवाइज की इसबसे पहले एक बार रिवाइज की इसबसे पहले हैं तो देखी यहां पर लेफ्ट हैंड साइड है इसको हल करेंगे हम राइट हैंड साइड के इकवल लेके आएंगे चलिए नोट डाउन करके सॉल्व कीजिए जल्विसे ठीक है बच्चो इसको सॉल्व करेंगे अब हम देखें लेफ्ट हैंड साइड लिख लीजिए जो आपके पास लेफ्ट हैंड साइड है क्या है कोट एक्स कोट टू एक्स ठीक है माइनस कोट टू एक्स कोट टू एक्स माइनस कोट टू एक्स और कोट एक्स इसको सॉल्व करना है तो क्या करना पड़ेगा पहले देखें हम एज इस लिखते हैं कोट एक्स इन्टू कोट टू एक्स को ऐसे ही लिख देते हैं ठीक है यहां तक कोई दिक्टर नहीं है अब देखिए माइनस मैंने यहां पर लिख दिया, common ले लिया, minus cot 3x, यहां से common ले लिया, cot 3x, cot 3x यह हो गया, minus इनका common आ गया, क्या बच जाएगा, cot 2x plus cot x, यह बच गया, अब यहां पर हमें एक चीज देखनी पड़ेगी, देखे, bracket के अंदर क्या है, cot 2x plus cot x है, तो cot 3x को मैं क्या करता हूँ, यहां पर लिक्स पकता हूँ, यह तो as it is हो गया, cot 3x हो गया, cot 2x plus x, ठीक है, cot 3x को मैंने expand करके लिख यह इस प्रकार से, बाकी as it is रहने दीजिए, cot 2x plus cot x, यहां तक कोई दिक्क्राइगा, अब देखे, एक formula आपके सामने आएगा, यहां पर, हमें पता है, कि because, cot a plus b, क्या होता है? cot a, cot b, minus 1, by cot a, plus cot b, यह सूतर तो आप सबको पता होगा, इसको apply करते हैं हम, इसमें, ठीक है, सिर्फ इसमें, बाकी सब as it is listing है, तो क्या आजाएगा, cot x, cot 2x, minus, और यहां पर यहां पर यहां पर यहां गया, cot 2x, cot x, minus 1, by, cot 2x, cot x, ठीक है? समझ गए? यह formula हमने यहां पर apply कर दिया है, या फिर इसको भी हम, normally ऐसी लिख लेगा, बड़े brackets लगाने की जरुद में हैं, ठीक है? और यह है, cot 2x, plus cot x, अब देखे, एक चीज़ धान दीजिए, यह और यह आपस में multiply हैं, हाना, यह यह multiply है, common लिया था हमने यहां से, तो cot 2x, plus cot x, यहां पर क्या है cot 2x, plus cot x, यह आपस में cut गए, cancel out हो गए न, तो बस, यह बच गया आपके पास, इसको solve करेंगे, तो आपका answer 1 आ जाएगा, हैना, पहले यहां तक note down कीजिए, फिर आगे करते हैं, तो बच्चों सबने कर लिया है, no down, आगे देखिए, as it is, लिख लेतने पहले, इसको cot x into cot 2x है, कोट x into cot 2x, उसके बाद और क्या है, minus cot 2x into cot x minus 1, minus cot 2x into cot x minus, ठीक है, ब्रैकेट को open कीजिए, ब्रैकेट को open करने पर क्या आएगा, cot x, cot 2x, माइनस साइन अंदर जाएगा, ब्रैकेट की, cot 2x, cot x plus 1, इसको देखिए, कुछ देख रहा है, यहाँ पर डारेक्ट आप क्या कर सकते हैं, कैंचल आउट कर सकते हैं इसको, अगर अभी भी डाउट है, तो इसको लिखेंगे, cot x, cot 2x, minus, cot x को मैं पहले लिख दूँ यहाँ पर, और cot 2x को बाद में लिख दिया, plus 1, cancel out को रहें, सीदे-सीदे वैसे भी कर सकते थे आप इनको, एक plus का है, एक minus का है, क्या बच गया, one बच गया, यही तो prove करना था, बस no down कर लेंगे इसको, ठीक है बच्चो, एक और question लिखेंगे आप, एक बच्चो, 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 एक ब कि यह लेफ्ट हेंड साइड है कॉस फॉर एक्स और राइट हेंड साइड में है वान माइनस एट साइन स्क्वाइर एक्स पॉस्क्वाइर एक्स बराबर प्रूब करने हैं नोट डाउन करके सॉल्व की चीज़ तो बच्चों क्या आपका यह आ गया है पॉल्प कर लिया सबने देखिए यहां पर क्या करना है आपको बस आइडेंटिटीज आपको पता होंगी तो आसानी से आप हल कर पाएंगे यहां लेफ्ट हैंड साइड है इसी को हम रखके सॉल्व करेंगे क्या है आपके पास कॉस फॉर एक्स है है तो कॉस फॉर एक्स को मैं यहां पर लिख सकता हूं कॉस टू इंटू टू एक्स यह तो कर सकते हैंगे अब देखिए यह कॉस होगा अब मुझे पता है कि कॉस कॉस टू थीटा कि इसके बराबर होता है वन माइनस टू साइन स्क्वेर थीटा के बराबर यह फॉर्मॉला तो पता होगा आपको यह आइडिन्टिटी कॉस टू थीटा की तीन चार आइडिन्टिटी थी वह उनमें से एक आइडिन्टिटी यहां पर हमने यूज कर लिए आप इसकी जगह क्या लिखे देंगे कोई बदा सकता है यह बजाएगा 1-2sin22x क्योंकि थीटा यहां पर क्या है 2x है तो थीटा 2x है यह फॉर्मॉला यहां पर इस तरह से अपलाए हो जाएगा अब क्या करना है 1-2 इंटू यह है sin square 2x है तो मैं इसको पूरे का square लिख देता हूं ठीक है sin square 2x है तो पूरे का square लिख दिया अब यहां पर थीटा क्या है यहां पर थीटा है 2x तो एक और identity मुझे पता है क्या sin 2 थीटा जो होता है वो होता है 2 sin थीटा कॉस थीटा यह भी आपको पता होगा sin 2 थीटा is equal to 2 sin थीटा कॉस थीटा है बस इसी का यहां पर यूज करते हैं यहां पर यह identity लगा सकते हैं बच्चों आप बिलकुल लगा सकते हैं तो क्या जाएगा 1-2 इंटू 2 sin थीटा थीटा की जगन क्या है हमारे पास x है तोस x अना यह हो जाएगा अब क्या करना है इसका square भी है square को open कीजिए 1-2 इंटू अगर square हमें अंदर लेके चला गया है तो 2 का 4 आ जाएगा sin square x को square x अब 1-4 इंटू 2-8 8 sin square x को square x is equal to right hand side यही है चलिए note down कर लिए इसको इस तरह से हम प्रूब कर सकते हैं बचो काफी सारे questions practice कर लिए हैं अब तो हमने इसके आफोब आप खुद से भी इसको कर पा रहे होंगे तो जल्दी से note down कीजिए इसको ठीक है बचो एक और question लिखिए अब प्रूब करना है यहां पर भी कॉससर था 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 थाथ था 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 थाथ बचए अशन ने माइनस साइन फाइव एक्स और यह अना चीक कोट एक्स के बराबर ठीक है लेफ्ट हैंड साइड को देखिए कौन सी आइडेंटिटीटी यहां पे लग रही है अपलाई कीजिए और इसको सॉल्ट कीजिए तो बच्चों यहां पे इसको सॉल्ट करने के लिए कुछ आइडेंटिटी लगेगी है ना सबसे पहले आप क्या करेंगे लेफ्ट हैंड साइड एज इस लिख लेंगे वाया पक्स जो है आपके लिए आइडेंटिटी लगती हुई दिख रही है कौन सी कॉस एडेंटिटी लगती हुई दिख रही है कौन सी कॉस कोई बता सकता है क्या होती है इस लिख लिखते हैं एंड साइन दी माइनस ऑडी को क्या लिखते हैं कोई भी बच्चा जिसको पता हो कि क्या होती है यह फॉमले तो मुझे बताएगा चलिए कोई बात नहीं आप थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत आसान रहेगा आपके लिए otherwise कोई दिक्कत नहीं है देखे cos c plus cos d हो जाएगा 2 cos c plus d by 2 into cos c minus d by 2 और यही साइन के साथ क्या हो जाएगा 2 cos c plus d by 2 into sin c minus d by 2 बस इनका यूज करेंगे यह अपलाई करेंगे यहाँ पर और आपका easily answer आजाएगा easily कैसे आजाएगा देखें अब numerator में करिए apply आपका 2 cos 7x plus 5x by 2 into cos 7x minus 5x by 2 denominator में के आजाएगा 2 cos 7x plus 5x by 2 into sin 7x minus 5x by 2 ठीक है आगे 2 cos 12x by 2 into cos 2x by 2 divided by 2 cos 12x by 2 and sin 2x by 2 ठीक है यह cancel out हो जाएगा आपस में क्या बचा को क्या बच गाएगा क्या जाएगा तुक एक एकिक्स एक्स इंटू 2 cos 6x into sin x तो यह आपस में कट गए क्या बच गया cos x by sin x और cos x by sin x क्या होता है cos x ठीक है बस यही प्रूव करना था हम नो डाउन कर लेंगे बच्छो तो बच्छो आज हमने कुछ questions किये हैं अब देखिए किस question में क्या identity लग रही है अगर मैंने वो बता भी दिया तो आपको identity तो पता लगनी चीए ना होती क्या है तो practice से ही आएगा जितना practice करोगे उतने अच्छे से आप समझ पाओगे तो अच्छे से इनको practice कीजिए इसी के साथ आज का session यहां पर end करेंगे thank you and have a nice day